इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है, हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते, किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले, अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते है हमारे शरीर में रक्ट शर्करा यानि की शर्करा के स्तर को विनियमित करने के लिए जिम्मेदार है। इंसुलिन आपके रक्ट शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करता है और भोजन करने के बाद उन्हें बढ़ने से रोकता है। जब तक यह निर्धारत किया गया है तब तक आपको इसे लेते रहना चाहिए। रक्त शरकरा के स्तर को कम करना मधुमे के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है। यदि आप स्तर को नियंतरित कर सकते हैं तो आप मधुमे की गंभीर जटिलताओं जैसे कि किड्नी की क्षती, आखों की क्षती, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं। उचित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। इसे पूरा निगल लें। इसे चबाएं, कुछलें या तोड़े नहीं। इसे लाइक करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल को टन अन आल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।